सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। देखिएगा, आज अपन करंट के इस दूसरे डोज के अंदर चर्चा करने वाले हैं महिला सशक्तिकरण को लेकर के जो योजनाएं, उनमें कुछ योजनाओं की चर्चा अपन ने कल की, आज बाकी योजनाओं की चर्चा करते हैं। इसी प्रकार अपन first grade का जो करंट है उसके डर को दूर कर लेंगे और सभी प्रकार का जो करंट का जीके है, चाहे वो योजनाओं से संबंधित है, चाहे वो अंतरिक्ष कार्यक्रम है, चाहे वो और किसी भी प्रकार का है, सारा का सारा करेंगे टू the point, सीधी बात, नो बकवास। करते हैं प्रारंभ। देखिएगा, राष्ट्रीय महिला नीति 2016 की बात आती है। पहला पहला प्रश्न यहां से क्या बन सकता है कि राष्ट्रीय महिला नीति 2016 ये कब जारी की जाती है? 17 मई 2016 को। कब जारी की जाती है? 17 मई 2016। याद रख लीजिएगा कि राष्ट्रीय महिला नीति 2016 कब लॉन्च की जाती है? आपका उत्तर बनेगा सर 17 मई 2016 को लॉन्च की जाती है। ध्यान दीजिएगा, ये राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण नीति कौन सी नीति का स्थान लेगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आप कहेंगे ये 2001 के अंदर जो महिला नीति बनी थी उस नीति का स्थान कौन सी? 16 वाली। पहला प्रश्न बना कि राष्ट्रीय, इसका मतलब केंद्र सरकार का मामला, चूंकि भारत के संदर्भ में भी याद करनी है, कब हुई लॉन्च तो याद कर लेना 17 मई 2016। और महिला सशक्तिकरण नीति जो आपका 2001 थी उसका स्थान लेगी। इसमें किस किस चीजों पे जोर दिया गया, ध्यान देना। मुख्य जो ध्यान है इसके अंदर, यानी एक तो स्वास्थ्य के ऊपर मुख्य ध्यान दिया गया है। भाई इस नीति का उद्देश्य क्या है? महिलाओं की स्वास्थ्य सुरक्षा जो है उसको आगे बढ़ाना। साथ साथ आप कहेंगे स्वास्थ्य के लाभ, कहेंगे खाद्य सुरक्षा, और खाद्य सुरक्षा के साथ साथ आप बात करें पोषण के ऊपर ध्यान देना। किसके ऊपर ध्यान देना? पोषण। याद रखिएगा सीधी बात, राष्ट्रीय महिला नीति 2016 17 मई 2016। कब? 16 के अंदर, 16 में कब? 17 को 17 बोले तो 17 मई 2016 याद हो जाएगा। ठीक है, नहीं होगा तो करना पड़ेगा, क्या उपाय। आगे है महिला सशक्तिकरण राइट। क्या है महिला सशक्तिकरण राइट? देखिएगा अभी 2022 का करंट का प्रोजेक्ट है, इसलिए याद रख लेना जरूरी है। ये कहने का मतलब ये कि इसे कन्याकुमारी तक की एक यात्रा है जो महिलाओं के अंदर जागरूकता लेके आएगी। ये कन्याकुमारी तक बोले तो भारत के दक्षिणी छोर तक यात्रा निकाली गई है, जिसका उद्देश्य एक ही है, क्या? कि महिलाओं के अंदर जागरूकता लाना और उनको सशक्तिकरण के क्षेत्र में आगे बढ़ाना। प्रश्न बना सीमा सुरक्षा बल द्वारा आयोजित सीमा भवानी शौर्य अभियान के तहत महिला सशक्तिकरण राइड 2022 को। अब प्रश्न बना यहां पे अमर जवान ज्योति पर हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। कब की बात आ रही है? तो आप कहेंगे मार्च 2022 की। <clears throat> Sorry, अब डेट क्या है इसकी, ये आप कमेंट करके बता दीजिएगा कि ये कितनी तारीख को हरी झंडी दिखा के रवाना किया गया। अमर जवान ज्योति स्मारक से लेके और कन्याकुमारी तक की यात्रा है। कहां तक की यात्रा? कन्याकुमारी तक की राइड है, याद रखिएगा। प्रश्न बनेगा कौन से? सीमा भवानी शौर्य अभियान के तहत। किससे संबंधित? महिला सशक्तिकरण। तो याद रखेंगे महिलाओं को सशक्त करने से संबंधित राइड वाली योजना, इसके अंदर अमर जवान ज्योति स्मारक से लेकर के और कन्याकुमारी तक आपका राइड की गई। आगे वाली बात कहेंगे आप, Sakhi one stop centre, very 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 important है। सखी वन स्टॉप सेंटर ये महिलाओं के खिलाफ हिंसा की समस्या समाधान के लिए।
सखी वन स्टॉप सेंटर, महिलाओं के खिलाफ हिंसा का जो समस्या है उसका समाधान करने के लिए केंद्र की योजना है, पहली बात तो ये। और दूसरी बात, लागू कब की जाती है? सखी वन स्टॉप सेंटर योजना, ये याद रख लीजिए 13 अप्रैल 2015 के अंदर। कब? तो आप कहेंगे 13 अप्रैल 2015 के अंदर ये लागू की जाती है। कब लागू की गई भाई साहब? तो याद करना 13 अप्रैल 2015 के अंदर। कौन सी योजना की बात कर रहे हैं? सखी वन स्टॉप सेंटर। आप सीधा याद कर लेना अप्रैल 2015 सखी वन स्टॉप सेंटर योजना। प्रश्न बनेगा इसके लिए वित्त का काम यानी वित्त पोषण इसको कहां से हो रहा है योजना को? तो आपका उत्तर बनेगा इसे वित्त पोषण के लिए एक फंड काम कर रहा है। कौन सा? निर्भया फंड। निर्भया फंड के आप जानते हैं कि जो सामूहिक बलात्कार हुआ था उसके बाद में एक फंड की घोषणा की गई थी, निर्भया फंड, जो आपका बलात्कार पीड़ित जो आपकी बालिकाएं महिलाएं इनके पुनर्वास के लिए काम कर रहा है और साथ के अंदर इनको सहायता देने के लिए काम कर रहा है। उसी फंड से, उसी फंड से याद रखिएगा सखी वन स्टॉप सेंटर का संचालन किया जा रहा है। आगे बात करते हैं तो बात आती है कि निर्भया फंड क्या है, तो आपको बताया कि 2012 के अंदर जो आपका निर्भया सामूहिक बलात्कार हुआ था उसके बाद केंद्र सरकार ने 2013 में निर्भया फंड की स्थापना की। काम क्या करेगा? ये ऐसी महिलाओं की सहायता करता है, यानी मूल मुद्दे की बात करूं मैं तो ये सहायता करता है और साथ ही साथ ऐसी महिलाओं का पुनर्वास इस फंड के माध्यम से किया जाता है। प्रश्न बना प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र योजना, निर्भया फंड क्या है, आ गया समझ में। आगे देखिएगा प्रश्न है प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र योजना, याद रखिएगा ये किसकी योजना है? तो आप कहेंगे भारत सरकार की योजना है। प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र योजना किसकी? भारत सरकार की योजना है। बजट भाषण 2017-18 के अंदर और महिला शक्ति केंद्र की स्थापना कराने की घोषणा की गई, ये आप याद रखेंगे। प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र योजना। फटाफट से कमेंट करके इसकी डेट जरूर लिख दीजिएगा, थोड़ा बहुत तो आपको भी एक्टिव रखा जाए तभी तो काम चलेगा। हाँ, डेट जरूर कमेंट करनी है ताकि आप एक्टिव रहें थोड़ा सा, है ना। मैं भूल गया हूं इसलिए, बाकी तो मैं लिख ही देता, दिमाग से निकल गई, अब फिर मैं आगे पीछे हो गया। ध्यान देना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना याद रखिएगा 22 जनवरी 2015, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना 22 जनवरी 2015 कहां से प्रारंभ की जाती है? हरियाणा के पानीपत से। ऑप्शन में आपको सोनीपत भी दे सकता है, तो याद रख लीजिएगा 22 जनवरी 2015 कौन सी योजना? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। ये बालिकाओं के लिए स्पेशल बोले तो लिंगानुपात में वृद्धि करने के लिए और जो कन्या भ्रूण हत्या है उनको कम करने के लिए चलाया गया प्रोजेक्ट है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। और साथ ही साथ मैं बताऊं आपको ये कहां से प्रारंभ की जाती है? ये 22 जनवरी 2015 को कहां से? हरियाणा के पानीपत से। पानीपत है सोनीपत नहीं है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पानीपत, सोनीपत नहीं, प्रश्न आ सकता है।
पहले चरण में कितने जिलों में शुरू की गई? तो आपका उत्तर आएगा सौ जिलों में। पहले चरण में सौ जिलों में शुरू की जाती है, फिर आगे चलकर के इसका और इकसठ जिलों में विस्तार किया जाता है। लेकिन अंततः जैसे ही दूसरा चरण, अब आप कहेंगे दूसरा चरण का शुभारंभ कहां से होता है, तो याद रखिएगा 8 मार्च 2018 को। कब की बात कर रहे हैं अपन? 8 मार्च 2018 को मोदी जी आए थे झुंझुनू। और झुंझुनू को क्यों चुना? क्योंकि झुंझुनू ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंदर टॉप का काम किया और लिंगानुपात के अंदर यहां पर वृद्धि दर्ज की गई। याद रखिएगा 8 मार्च 2018 कौन सा? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का। बहुत बढ़िया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का दूसरा चरण कब से प्रारंभ किया गया? तो आपका उत्तर बनेगा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का 8 मार्च 2018 को झुंझुनू से पहला चरण याद रख लीजिएगा 22 जनवरी 2015 को कहां से? तो आप कहेंगे पानीपत से। सर थोड़ा सा पानी लेके आओ, गला सूखे जा रहा है मेरा। Thank you sir, thank you. सुबह से शाम तक बस अब क्लासें क्लासें चलती हैं। अब आपको लगता है कि सर आधे घंटे की क्लास में क्या ही तो गला सूख गया। आपके लिए आधे घंटे की क्लास है, लेकिन मेरी तो कंटिन्यू चल रही है ना। तो याद रहेगा इतना कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का दूसरा चरण 8 मार्च 2018 झुंझुनू से। आगे फिर बात आती है नेक्स्ट अपनी क्या, तो आप कहेंगे सुकन्या समृद्धि योजना। सीधी सीधी बात है, कन्या को समृद्धि देना, उसकी छोटी छोटी बचत को बड़ा करना, इसके लिए। और ये कब प्रारंभ की जाती है? तो आपका उत्तर आएगा 4 दिसंबर 2014 को। कब की बात आ रही है? तो आप कहेंगे 4 दिसंबर 2014 को इस योजना का शुभारंभ किया जाता है। कौन सी? सुकन्या समृद्धि योजना। प्रश्न बनेगा क्यों शुभारंभ किया गया? यानी छोटी छोटी बचत को प्रोत्साहन देने के लिए बालिकाओं के लिए इस विशेष योजना को शुरू किया गया। याद रखिएगा महत्वपूर्ण बात है, इसके अंदर ढाई सौ रुपए की प्रारंभिक जमा राशि के साथ खाता खोला जा सकता है, यानी आप ढाई सौ रुपए से इसकी शुरुआत कर सकते हैं। और मेन बात यह है ढाई सौ रुपए न्यूनतम और आप डेढ़ लाख रुपए तक इसमें जमा करवा सकते हैं एक वर्ष के अंदर। आगे फिर बात बनी, इसके अंदर सुकन्या समृद्धि योजना खाते में राशि राशि याद रखिएगा कितने लाख तक जमा की जा सकती है, तो आपका उत्तर आएगा सर यहां पर पंद्रह लाख रुपए तक राशि जमा की जा सकती है। और सुकन्या समृद्धि योजना पे ब्याज दर कितनी, ब्याज दर कितनी मिलती है? सात पॉइंट में ब्याज है, सरकार का साथ है। सुकन्या समृद्धि योजना सरकार साथ है तो ब्याज कितना? सात है, सात पॉइंट में छह प्रतिशत। कितने प्रतिशत है? सात पॉइंट में छह प्रतिशत है। अब प्रश्न बने पर सीएम साहब क्या करते हैं, ये 11 अप्रैल 2021 को, कब की बात कर रहे हैं अपन? 11 अप्रैल 2021 की बात कर रहे हैं, यानी अप्रैल 2021 में कस्तूरबा गांधी जयंती के अवसर पर। तो कमेंट करके यह भी बताना कि कस्तूरबा गांधी के नाम पर राजस्थान में कौन से विद्यालय चल रहे हैं और वो विद्यालय कौन सी कक्षा से लेकर कौन सी कक्षा तक के लिए चल रहे हैं, यह भी आप बताइएगा। ध्यान दीजिएगा, कस्तूरबा गांधी जयंती के अवसर पर सीएम अशोक गहलोत ने राजस्थान राज्य महिला नीति 2021, केंद्र के अंदर अभी पढ़ के आए अपन महिला सशक्तिकरण नीति 2016 और उसकी चर्चा हो रही थी, लेकिन यहां पे बात आ रही है महिला नीति कब जारी हुई 2021 के अंदर, कब? 11 अप्रैल 2021 को। महिला सशक्तिकरण, महिला सशक्तिकरण नीति याद रखिएगा, स्पेशल रूप से कहां केंद्र की बात कर रहे हैं 2016 आ गया और राज्य की बात कर रहे हैं, तो ये महिला नीति कब जारी की जाती है महिलाओं को सशक्तिकरण करने के लिए 2021 में, 21 में कब, एक और एक होते हैं 11, तो याद रख लीजिएगा 11 अप्रैल। कितना अप्रैल? 11 अप्रैल। अब 11 तो आप जुलाई भी कर दोगे, ऐसे थोड़ी ना होता है, 11 अप्रैल ही करना है। चलें आगे चलते हैं। इस नीति का निर्माण जो अपने एसडीजी है, एसडीजी बोले तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल है जिन्हें 2030 तक पूरा करना है, एसडीजी, एसडीजी जो आपके हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, और ये एसडीजी जो है इनका लक्षित वर्ष रखा गया है 2030, इनका लक्षित वर्ष कितना रखा गया 2030 रखा गया है। टोटल इसके अंदर 17 टारगेट हैं और 17 लक्ष्यों में से लक्ष्य यह भी है कि महिलाएं जो हैं इनकी स्थिति को सुधारा जाए, महिला सशक्तिकरण किया जाए, तो उसी के तहत यह काम शुरू किया गया है। आगे बात आई सभी जिला मुख्यालय, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो महिला नीति जारी की गई इसका एक मेन बिंदु है और प्रश्न बनने के पूरे पूरे चांस हैं। दो प्रश्न आपके यहां से आएंगे इन योजनाओं से। इंदिरा महिला शक्ति केंद्रों की स्थापना क्या प्रत्येक जिला मुख्यालय पर किए जाने का प्रावधान किया गया है? आप कहेंगे जी हां, प्रत्येक जिला मुख्यालय पर किए जाने का प्रावधान है किया गया। आगे बात आती है हरीश चंद्र माथुर लोक प्रशासन संस्थान जयपुर के अंदर इंदिरा गांधी महिला और बाल विज्ञान शोध संस्थान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट लगा लेना कि जयपुर के अंदर है। कौन सा संस्थान? तो आप कहेंगे सर इंदिरा गांधी महिला और बाल विज्ञान शोध संस्थान कहां स्थापित किया गया? ये हरीश चंद्र माथुर लोक प्रशासन संस्थान जो आपका जयपुर के अंदर है वहां पे। याद कीजिएगा नीति कब 2021 में 11 अप्रैल 2021 को एसडीजी के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए एसडीजी में टोटल 17 है, 2030 तक इन्हें पूरा करना है और उन्हीं के अंदर एक आता है महिला सशक्तिकरण। याद रख लीजिएगा उसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए प्रत्येक जिले में इंदिरा महिला शक्ति केंद्र भी खोले जाएंगे और इसी महिला नीति के अंडर में खोले जाएंगे। आगे बात आ रही है नीचे राज्य में वर्ष 2019 में, कब की बात आ रही है 2019 में महिला और बच्चों के विरुद्ध होने वाले गंभीर अपराधों के गुणवत्तापूर्ण अनुसंधान और प्रभावी पर्यवेक्षण हेतु समस्त जिलों में, फुल फॉर्म याद हो नहीं हो लेकिन करनी है, S I U C A W, S I U C A W, special investigation unit for crime against women, याद कर लेना, फुल फॉर्म है, पूछी जा सकती है। S I U C A W का विस्तारित रूप क्या है या किससे संबंधित है? Special investigation unit for crime against women, याद रखिएगा S I U C A W. Rajasthan देश का पहला राज्य है जो ऐसी व्यवस्था कर रहा है। राजस्थान देश का पहला राज्य जिसने ऐसी यूनिट का गठन किया है, special investigation unit for crime against women, याद रखिएगा यह आपका 2019 में प्रोजेक्ट चलाया गया। आगे अपन बात करते हैं तो आता है महिलाओं की सहायता और सुरक्षा देने के लिए राज्य के दो जिले, दो जिले चुने गए। अगर आपको आते हैं तो कमेंट करके बताओ, नहीं आते हैं तो सुनो। दो जिले कौन से चुने गए? एक जिला चुना गया अलवर भाई साहब और एक जिला चुना गया श्री गंगानगर। एक जिला अलवर और दूसरा जिला कौन सा? श्री गंगानगर। इन दोनों में एमपीवी बोले तो महिला पुलिस कार्यकर्ता योजना का पायलट प्रोजेक्ट के रूप में चयन किया गया है। महिला पुलिस कार्यकर्ता का पायलट प्रोजेक्ट के रूप में चयन ये राजस्थान के कौन से दो जिलों में किया गया है? तो आपका उत्तर आएगा एक तो अलवर के अंदर और दूसरा श्रीगंगा नगर के अंदर। मुस्कुराइए, आप करंट पढ़ रहे हैं और newari sir के साथ पढ़ रहे हैं, क्योंकि बन के रहेंगे व्याख्याता, लेके रहेंगे मोहर, चाहे कुछ भी हो जाए। अब ठान लिया तो ठान लिया, फिर हार क्या फिर जीत क्या, मेहनत में कमी नहीं आनी चाहिए। चलिएगा बात करते हैं आगे। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत बालिकाओं के जन्म को समर्पित फलदार पौधारोपण कार्यक्रम के तहत कन्या वाटिका निदेशालय, महिला अधिकारिता और टेक्नोलॉजी पार्क कहां विकसित किए जा रहे हैं? मानसरोवर जयपुर के अंदर। कहां पे? मानसरोवर जयपुर के अंदर। चलते हैं आगे। लिखना नहीं है, कंप्लीट पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे डाल दी जाएगी। टेलीग्राम का नाम अगर आपने सर्च नहीं किया अभी तक तो सर्च कर लें, बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है। क्या है Telegram? GK by newari sir के नाम से, जीके बाय newari sir के नाम से टेलीग्राम चैनल है, वो आप जरूर ज्वाइन कर लें ताकि विभिन्न प्रकार की सूचनाएं आपको मिल सकें और साथ ही साथ आपको पीडीएफ वगैरह जो भी, चाहे मैनेजमेंट की है, चाहे करंट की है, चाहे साइको की है, जो भी अपनी फ्री मुहिम चला रखी है अपन ने, इसकी कंप्लीट पीडीएफ आपको वहां पे मिलती रहेगी। याद रखिएगा ये प्रश्न हमारे एग्जाम में आया था। हमारे एग्जाम का मतलब मैंने जब 2020 में first grade वाला एग्जाम दिया 2018 की भर्ती का, वहां पे ये तीनों पेपर में आया था। अब योजना तो कब की है? सात सूत्री कार्यक्रम है, 2009-10 का है। इसका मतलब ये नहीं कि बाद में नहीं आएगा। भाई साहब स्पेशल टॉपिक ही आपके महिला सशक्तिकरण दिया हुआ है, तो प्रश्न तो महिला सशक्तिकरण की 15 वर्ष पुरानी योजना से भी पूछा जा सकता है। याद रखिएगा कितने सूत्री, सात सूत्री कार्यक्रम की घोषणा की थी, कौन से बजट में? 2009-10 के बजट में। अब प्रश्न क्या आया था हमारे, प्रश्न यूं आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा सात सूत्री कार्यक्रम में शामिल है या नहीं है। सर हो हो हाँ बिल्कुल, ओ नो ओ नो ओम बहुत दुर्राटे, वही बात है, याद कर लेना। सुरक्षित मातृत्व है भाई, महिला सशक्ति कार्यक्रम चलाया जाएगा, बिल्कुल चलाया जाएगा। सुरक्षित मातृत्व है, शिशु मृत्यु दर में कमी लाना, साथ में जनसंख्या को स्थिर करना, कौन सा शामिल है या नहीं। नंबर एक बात पे आप कहेंगे सुरक्षित मातृत्व है, सुरक्षित मातृत्व होगा तो शिशु मृत्यु दर में कमी आएगी, लेकिन साथ में जनसंख्या को स्थिर करना यानी जनसंख्या वृद्धि भी नहीं होनी चाहिए। अब अगली बात फिर आई, बाल विवाह की रोकथाम, यह भी कम से कम दसवीं कक्षा तक विद्यालयों में बच्चे ठहरे, यह भी इसी का है। और महिलाओं को सुरक्षा और सुरक्षित वातावरण प्रदान करना, और साथ साथ स्वयं सहायता समूह के माध्यम से स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराने हेतु आर्थिक सशक्तिकरण। सात कार्यक्रम है, याद कर लेना। हालांकि इससे महत्वपूर्ण वाल फिलहाल इंदिरा गांधी वाले जितने भी नाम के प्रोजेक्ट चल रहे हैं अब वो महत्वपूर्ण हो गए। तो यहां यह भी आप याद कर लेना, सुरक्षित मातृत्व की बात आती है, यहां पे शिशु मृत्यु दर में कमी लाने की बात आती है, जनसंख्या को स्थिर करने की बात आती है, और साथ ही साथ आप कहेंगे यहां पर बाल विवाह की रोकथाम की बात आती है, कम से कम दसवीं कक्षा तक विद्यालय में ठहराव की बात आती है, महिलाओं को सुरक्षा और सुरक्षित वातावरण प्रदान करने की बात आती है, स्वयं सहायता समूह के माध्यम से स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराने हेतु आर्थिक सशक्तिकरण की बात यहां पे आती है। आगे बात आती है राजस्थान राज्य महिला नीति 2021 जो जारी की गई, इसके उद्देश्य क्या क्या है? नंबर एक पे बात आती है इसके उद्देश्यों में बालिकाओं की स्वायत्तता, गरिमा और मानव अधिकारों को सुनिश्चित करने हेतु जेंडर ट्रांसफॉर्मेटिव दृष्टिकोण अपनाते हुए महिलाओं और बालिकाओं के लिए जेंडर समान, अनुकूल और हिंसा मुक्त वातावरण को बढ़ावा देना। नंबर एक उद्देश्य महिला नीति है, तो ये तो उद्देश्य होना ही है। आगे महिला और बालिकाओं को स्वास्थ्य, शिक्षा और सुरक्षा के अंदर आपको सुनिश्चित करना। आगे नेक्स्ट बात आती है इन और क्या उद्देश्य है, राजनीतिक हो, सामाजिक हो, आर्थिक सशक्तिकरण, इन सब के लिए इनकी पहुंच को क्या करना, सुनिश्चित करना। सभी शासन संस्थाओं को जेंडर संवेदनशील बनाना वेरी इंपॉर्टेंट, और महिलाओं और बालिकाओं के रूप सभी प्रकार की हिंसा और भेदभाव को रोकने हेतु कानूनी प्रणाली और संस्थागत तंत्र को सुदृढ़ करना और ट्रांस वुमन को मुख्य धारा से जोड़ने हेतु उनके लिए समुचित योजना बनाना। याद रखिएगा पहली पहली बात, यानी यहां पे क्या कहा जा रहा है फिर देखना, यानी महिला नीति 2021 में जारी की गई, बिल्कुल की गई सर, लेकिन हुआ क्या इसमें, बालिकाओं को स्वायत्तता देने के लिए, बालिकाओं की गरिमा और बात करें मानव अधिकारों का सुनिश्चित करने के लिए जेंडर ट्रांसफॉर्मेटिव दृष्टिकोण अपनाना और साथ के अंदर इस दृष्टिकोण को बढ़ावा देना। आगे महिलाओं बालिकाओं के स्वास्थ्य, शिक्षा और सुरक्षा को अपनाना, साथ के अंदर बात आई राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक सब क्षेत्र में महिलाओं का सशक्तिकरण करना और सभी शासन संस्थाओं को जेंडर संवेदनशील बनाना। भाई कोई भी नीति होगी तो उसका कोई ना कोई तो उद्देश्य होगा, इसके ये है ट्रांस वुमन को मुख्य धारा से जोड़ना। आगे बात आती है तो आप कहेंगे महिलाओं बालिकाओं के विकास के लिए कितने क्षेत्रों का चयन किया गया, तो आप कहेंगे छह क्षेत्रों का चयन किया गया। नंबर एक, जन्म, उत्तरजीविता, पोषण और स्वास्थ्य, शिक्षा, प्रशिक्षण, आर्थिक सशक्तिकरण, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, राजनीतिक सामाजिक सशक्तिकरण, सुरक्षा, संरक्षण और बचाव, और पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन और आपदाएं, ये इसके अंदर शामिल किए गए। ज्यादा सा महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन फिर महत्वपूर्ण बात आ गई, इंदिरा महिला शक्ति प्रोत्साहन और सम्मान पुरस्कार योजना ये कब लागू की जाती है, तो आपका उत्तर बनेगा ये 2021-22 में लागू की जाती है। इसमें जो पुरस्कार होंगे ये दो स्तर पे दिए जाएंगे। एक आप बात करते हैं पुरस्कार राज्य स्तर पे दिया जाएगा और एक पुरस्कार दिया जाएगा जिला स्तर पे।
एक दिया जाएगा राज्य स्तर पे और एक पुरस्कार दिया जाएगा जिला स्तर पे। ये किन को दिया जाएगा? चाहे तो आपका कार्य करने वाले या नहीं, इन महिला क्षेत्र में काम करने वाले जो भी संस्था होगी, जो भी व्यक्ति होगा, उन्हें ये पुरस्कार दिया जाएगा। कितने लेवल पे? दो लेवल पे। बात करें राज्य स्तर पे, और राज्य स्तर के बाद में आपका आता है कौन सा? आपका जिला स्तर। राज्य स्तर के बाद कौन सा है? तो आप कहेंगे जिला स्तर के ऊपर ये पुरस्कार दिए जाएंगे। आगे बात समझ में, कौन सी योजना? इंदिरा महिला शक्ति प्रोत्साहन और सम्मान पुरस्कार योजना 2021-22। आगे बात आई महिला कल्याण कोष, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। महिला कल्याण कोष का गठन कब किया गया, ये किसके सहयोग से संचालित हो रहा है? इस कोष का संचालन भारतीय जीवन जीवन बीमा निगम के सहयोग से। आप कहेंगे कब? ये 2006 साल, याद कर लीजिएगा। अब प्रश्न बनेगा किसके लिए? महिला कल्याण कोष स्पेशल, ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है, चाहे बात करते हैं आंगनबाड़ी आपका सहयोगिनी है, चाहे आपका सहायिका है, आदि आदि जो भी है, इन सब के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए जो आपका कोष बनाया गया है वो है महिला कल्याण कोष। महिला कल्याण कोष का संबंध समस्त महिलाओं से नहीं है। महिला कल्याण कोष का संबंध किससे है? आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से स्पेशल है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए कितने रुपए का इसके अंदर प्रावधान किया गया है? तो आप कहेंगे सर 750 रुपए का, और शेष कार्मिकों के लिए आपका याद रखिएगा तीन सौ छिहत्तर रुपए का वार्षिक जो अंशदान है आइए आपका नियत किया गया है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए 750 रुपए और शेष कार्मिकों के लिए तीन सौ छिहत्तर वार्षिक रुपए अंशदान इसमें नियत किया गया। मेन काम याद रख लीजिएगा कि ये आपका कब से चल रही योजना, तो आप कहेंगे महिला कल्याण कोष 2006-7 से 750 आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए, और बाकी जो सहयोगी वगैरह उनके लिए आप कहेंगे तीन सौ छिहत्तर रुपए की बात आ रही है। एक बात और याद कर लेना, इसमें दस हजार का बीमा भी किया जाएगा। इसमें दस हजार की बीमा जो सुविधा है वो भी आप कहेंगे सर इसके अंदर शामिल होगी। चलें आगे चलते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट बात आती है, ए, महिलाओं के लिए काम करने वाला एक सौ इक्यासी महिला हेल्पलाइन है, तो बताइएगा बाल हेल्पलाइन, चाइल्ड हेल्पलाइन कितना है? एक हजार अट्ठानवे। आगे बात करते हैं वन स्टॉप सखी केंद्र की बात किए अपन ने, इंदिरा महिला शक्ति केंद्र योजना भी महिलाओं के लिए, घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 प्रश्न आ जाएगा निम्न में से किसका महिलाओं से संबंध नहीं है, तो वहां याद करना है। आगे बात आ रही महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न से संबंधित संरक्षण अधिनियम, राजस्थान डायन प्रताड़न निवारण अधिनियम 2015-16 और त्रिस्तरीय महिला समाधान समिति, इन सभी का संबंध किससे? महिलाओं के सशक्तिकरण से है। चलें आगे चलते हैं। इसके बाद में बात आती है नेक्स्ट विधवा विवाह उपहार योजना, यानी पेंशन प्राप्त विधवा, जिस विधवा को पेंशन मिल रही है, पेंशन प्राप्त जो भी विधवा है अगर वो शादी करती है तो भाई साहब याद देना उसे पंद्रह हजार रुपए दिए जाने का प्रावधान था 2016-17 में, इसे तीस हजार कर दिया गया और 2019-20 के अंदर इसे बढ़ा करके इक्यावन हजार कर दिया गया कि जो भी विधवा विवाह करेगी उसे क्या सरकार इक्यावन हजार रुपए का क्या देगी, तो आप कहेंगे पुरस्कार देगी। महिलाओं के लिए एक ऐप और बता देता हूं मैं, प्रश्न आ जाएगा आवाज दो, आवाज दो ऐप का संबंध किससे? ये महिलाओं से हो रही छेड़छाड़ से बचने के लिए, ये महिलाओं से संबंधित है। जो अपने लाठर साहब थे उन्होंने इस ऐप का शुभारंभ किया था, महिलाओं से संबंधित है। आवाज दो ऐप का संबंध किससे? तो आप कहेंगे महिलाओं से संबंधित है। और राजस्थान का पहला जेंडर बजट, याद रखिएगा, मैं यहां एक बात और लिख देता हूं, जगह बची रही तो। राजस्थान का पहला पहला जेंडर बजट ये कब प्रस्तुत किया गया था? जैसे गहलोत जी ने कृषि बजट प्रस्तुत किया, उसी प्रकार याद रखिएगा जेंडर बजट ये 2012-13 के अंदर प्रस्तुत किया गया। और 12-13 में मुख्यमंत्री थे कौन? आप कहेंगे अशोक गहलोत थे। तो याद रखिएगा राजस्थान का पहला पहला जेंडर बजट ये कब प्रस्तुत किया जाता है? 2012-13 में प्रस्तुत किया जाता है। चलें आगे अपन चलते हैं, बहुत बढ़िया, बस बिल्कुल ही सीमित समय के अंदर कंप्लीट जानकारी लेने का अपना प्रोजेक्ट है, क्योंकि सीधी बात, नो बकवास, टू the point. Ujjwala योजना का संबंध किससे? एक ही बात याद रखनी है, सीधा प्रश्न बने। उज्ज्वला योजना दो, जो महिलाएं देह व्यापार में लिप्त हैं और महिलाओं को मुख्य धारा में लाना और उनके बच्चों को अवांछनीय कार्यों में लिप्त होने से रोकना, बचाना और उन्हें समाज में सम्मान पूर्वक जीवन जीने के लिए स्वावलंबी बनाकर इन्हें समाज में पुनर्वास करके समाज की मुख्य धारा से जोड़ना। मेन बात एक ही याद कर लेना, उज्ज्वला योजना ये कोई वो गैस सिलेंडर वाली योजना ही नहीं। महिला सशक्तिकरण के संदर्भ में उज्ज्वला योजना का संबंध किससे? तो आपका उत्तर बनेगा जो दैहिक व्यापार के अंदर लिप्त महिलाएं उनको समाज की मुख्य धारा से जोड़ना। बहुत बढ़िया, चलते हैं। अब आ रही है स्वाधार गृह योजना, यानी भाई साहब खुद का ही घर मान लो, ये 2001-2 से संचालित है। विपरीत परिस्थितियों में जीवन यापन करने वाली महिलाओं को आश्रय प्रदान करने हेतु स्वाधार योजना प्रारंभ की गई है। कौन सी योजना? तो आपका उत्तर आ जाएगा स्वाधार योजना का प्रारंभ किया गया है। एक मिनट के लिए मैं थोड़ा सा जलपान कर लेता हूं, फिर चलते हैं आगे। तो यहां पे अपन ने बात की स्वाधार गृह योजना कब से? दो हजार एक दो से महिलाओं को आसरा देने के लिए, आश्रय देने के लिए। आगे बात आती है मुख्यमंत्री कोरोना सहायता योजना। ध्यान दे लेना भाई साहब, कोरोना की बात है तो कोरोना में आएगा 25 जून 2021, 25 जून 2021 को प्रारंभ की जाती है। कब? 25 जून 2021 मुख्यमंत्री कोरोना सहायता योजना संपूर्ण राज्य के अंदर संचालित है। इस प्रकार की योजना के अंतर्गत विधवा महिला को, कौन से महिला को? विधवा महिला को कितने लाख रुपए? एक लाख रुपए की तात्कालिक सहायता के साथ ही याद रखिएगा पंद्रह सौ रुपये, कितने रुपए? पंद्रह सौ रुपए प्रति माह पेंशन देनी होगी। और विधवा के बच्चों को 18 वर्ष की आयु तक, उस विधवा के बच्चे को 18 वर्ष की आयु तक रुपए 1000 का प्रावधान है, ये कर दिया गया। ध्यान देना, मुख्यमंत्री कोरोना सहायता योजना विधवा महिला को एक लाख रुपए की तत्कालिक सहायता, साथ ही साथ पंद्रह सौ रुपए प्रति माह पेंशन और उसके बच्चों को 18 वर्ष की आयु तक हजार रुपए प्रति माह पेंशन के रूप में दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री सॉरी प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। इसका सीधा सा मतलब है तीन किस्तों में पांच हजार रुपए की राशि दी जाएगी। पहली किस्त में हजार, दूसरे में दो हजार, तीसरे में दो हजार। बार बार रिपीट करना, योजनाओं को कंफर्म याद होंगी, कहीं कोई रोकने की बात नहीं है। याद रखिएगा इसके अंदर स्पेशल जो गर्भवती महिलाएं हैं, साथ के अंदर अपन बात करें धात्री महिलाएं हैं, साथ के अंदर बात करें जीरो से छह माह का शिशु, इन सबको पोषण देना यूं मानिएगा। किशोरियों के लिए स्पेशल एसएजी योजना का प्रारंभ किया गया है। ये कौन सी आयु वर्ग की किशोरियां जो स्कूल नहीं जा पाती हैं, तो याद रखिएगा ग्यारह से चौदह आयु वर्ग की किशोरियां जो स्कूल नहीं जा पाती हैं उनके लिए आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से पोषणीय और गैर पोषणीय सेवाओं से लाभान्वित किए जाने हेतु संपूर्ण राज्य के अंदर एक जून दो हज़ार अठारह, कितनी जून को? एक जून दो हज़ार अठारह को कौन सा प्रोजेक्ट शुरू किया गया? आपका उत्तर आएगा एसएजी योजना। एसएजी योजना कब? एक जून दो हज़ार अठारह। याद कर लेना किसके लिए स्पेशल, तारीख तो याद कर ही लेनी है, साथ साथ यह भी याद करना है कि इस योजना में किसका क्या संबंध है। जैसे अभी मैंने कहा उज्ज्वला योजना किससे संबंधित है, जैसे मैंने कहा महिला कल्याण कोष का संबंध किससे, तो यह भी आपको ध्यान होना चाहिए क्योंकि कथनों में आएंगे। ऐसे प्रश्न जहां तक आते हैं वहां तक कौन से एक सही, एक व दो सही, दो व तीन सही, तो वहां अपने को कंप्लीट जानकारी होनी चाहिए। और एक आधी जानकारी कई बार नहीं होती तो भी काम चल जाता है क्योंकि ऑप्शन इस प्रकार से सेट होते हैं, लेकिन मेहनत में कमी नहीं आनी चाहिए। आगे चलते हैं, आगे अपन बात करते हैं तो अपने पास आता है चुप्पी तोड़ो सयानी बनो अभियान। ये दो हज़ार बाईस में अगर मैं बात करूं, इस अभियान का सीधा सीधा संबंध कहां पे है? पहली पहली इसकी पहल जो की थी ये नागौर जिला प्रशासन ने की थी। मैं अब बात करूं इसकी पहल किसके द्वारा की गई, ये नागौर जिला प्रशासन के द्वारा की गई। नागौर के बाद में अपन अलवर की बात करते हैं, यहां पे इसका यानी नागौर और अलवर दो जिले थे जहां पर इस योजना का एक बड़े स्तर पे काम हुआ था, लेकिन उसके बाद में फिर पूरे राज्य के अंदर इसको लागू करने के लिए इसके पहले चरण में, इसके पहले चरण में केवल और केवल राजकीय विद्यालयों में कार्यरत जो आपकी अध्यापिकाएं हैं उनको माहवारी स्वच्छता प्रबंधन की जानकारियां दी गई, गुड टच और बैड टच की जानकारियां, ताकि वो बालिकाओं को ये चीजें बता सकें, उनको इनसे अवगत करवा सकें। और ये जो अभियान चला था ये चौदह से लेकर, कब से लेकर, चौदह से लेकर सोलह मार्च के बीच चला था। कब? तो आप कहेंगे दो हज़ार बाईस के अंदर, चौदह से सोलह मार्च दो हज़ार बाईस याद रखिएगा। कौन सा प्रोजेक्ट है? चुप्पी तोड़ो सयानी बनो अभियान। कौन सा? चुप्पी तोड़ो सयानी बनो अभियान। प्रश्न बना द्वितीय चरण की शुरुआत ये कब होती है? तो याद रखिएगा सोलह मई को होती है। सोलह मई दो हज़ार बाईस को ये शुरुआत होती है। कौन सा? चुप्पी तोड़ो सयानी बनो दो हज़ार बाईस में चला। पहले मैं बात कर चुका हूं दो हज़ार बाईस से काफी पहले यह नागौर के अंदर चल रहा था, लेकिन अब राज्य स्तर के ऊपर यह चलाने के लिए पहले चरण में केवल क्या किया जाता है, पहले चरण में राजकीय विद्यालयों में कार्यरत अध्यापिकाओं को हमारी स्वच्छता और गुड टच बैड टच याद कर लेना। एक प्रश्न बनेगा यहाँ पे, यह किससे संबंधित है? स्पेशल इसमें फोकस किया गया माहवारी स्वच्छता प्रबंधन के प्रति जागरूकता लाना और आत्मविश्वास पैदा करना।
चुप्पी तोड़ो सयानी बनो अभियान 2022, ये आपको याद रख लेना है। इसकी शुरुआत नागौर हुई, उसके बाद अलवर में, उसके बाद जयपुर के अंदर होती है। लेकिन मेन जो इसका एक राज्य स्तर पे शुभारंभ है ये 16 मई 2022 को होता है। कहां से? तो आप कहेंगे गणगौरी बाजार से। गणगौरी बाजार कहां का भैया? तो आप कहेंगे गणगौरी बाजार जयपुर का। गणगौरी बाजार कहां का? तो आप कहेंगे जयपुर का। यहां से इसकी शुरुआत हो जाती है। अब जैसे ही आगे चलते हैं आप तो अपने पास आएगा इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। I am शक्ति उड़ान योजना, I am शक्ति उड़ान योजना, इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना कब? 2021। 2021 में कब सर? 19 दिसंबर 2021, 19 दिसंबर 2021 को ये लॉन्च की जाती है। इस योजना का मेन टारगेट क्या है? इस योजना का मेन टारगेट है बालिकाओं को, महिलाओं को सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध करवाना। जैसे कि यहां पे बात कर रहे थे अपन, यहां पे माहवारी स्वच्छता प्रबंधन की बात आ रही है, लेकिन यहां पे आ रही है महिलाओं को, बालिकाओं को सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध करवाना। इस योजना के तहत स्वास्थ्य और स्वच्छता को ध्यान में रखते हुए ग्रामीण क्षेत्रों में स्पेशल प्रोजेक्ट है, ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर। और कौन सी आयु वर्ग की? तो ये 10 से लेकर के 45, इसके बाद में इसको 18 से 45 का भी महिला जो आपका विभाग है उसके अंदर कई जगह 18 से 45 भी लिख रखा है, लेकिन मेन जो है ये 10 से 45 वर्ष तक की आयु की प्रत्येक महिला और लड़की को हर महीने कितने सैनिटरी नैपकिन दिए जाएंगे निःशुल्क? तो 12 सैनिटरी नैपकिन निःशुल्क दिए जाएंगे। ये स्पेशल उनके लिए जो विद्यालय में नहीं जा पाती हैं बालिकाएं, स्पेशल उनके लिए। साथ के अंदर विद्यालय में जाने वाली बालिकाएं, उनके लिए तो विद्यालय में योजना संचालित हो ही रही है, लेकिन इसके अंदर सभी प्रकार की बालिकाएं याद रखेंगे। आईएम शक्ति उड़ान योजना 2021 19 दिसंबर 2021 को लॉन्च की गई और कितने करोड़ रुपए का प्रावधान प्रस्तावित है? 200 करोड़ रुपए का प्रावधान इसके अंदर प्रस्तावित है। कितने करोड़ का? 200 करोड़ रुपए का प्रावधान इसमें प्रस्तावित है। स्पेशल मैं आपको बता दूं, यह ग्रामीण क्षेत्र के लिए है। कौन से क्षेत्र की महिलाओं और बालिकाओं के लिए? ग्रामीण क्षेत्र। आगे प्रश्न आता है नेक्स्ट है सुपोषित मां अभियान। सुपोषित मां यानी माता को सुपोषित करना। यहां याद रखिएगा 29 फरवरी 2020, 29 फरवरी 2020 को सुपोषित मां अभियान की शुरुआत की जाती है, जिसमें किशोरियों और गर्भवती महिलाओं को कुपोषण की समस्या से मुक्ति दिलाना कि वो कुपोषण की शिकार नहीं हो। और याद रखिएगा इस अभियान के पहले चरण में हजार गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क पोषण आहार किट हैं वो आपके दिए गए हैं और इसका उद्देश्य था कि कैसे भी करके कुपोषण से मुक्ति मिले। और लास्ट तो क्या ही बताएं, एक आप लिख लीजिएगा, जागृति बैक टू वर्क, ये योजना कब प्रारंभ की जाती है? 30 नवंबर 2021 को। तो ये कुल मिला के ये भी महिलाओं से संबंधित है। महिलाओं की समस्त योजनाएं अपन ने दो क्लासों में पढ़ ली हैं। अगली क्लास में लेके आ रहा हूं आपके लिए स्पेशल अंतरिक्ष कार्यक्रम या जो भी मैं देख लूंगा टॉपिक मेरे हिसाब से सेट बैठेगा, जिसको मैं ढंग से एक बार कवर करके इसकी पीपीटी यूपीटी बनवा के और जल्दी कल लेके आ रहे हैं। तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी मिलते हैं कल। All the best, okay bye bye. जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद।